सजादो घर को गुले शने सा अवद मेरा में आये अभी तक तो देखे कहां पर थे टेंट वना था लगे कुटिया पितुले हने सी अवद मेरा में आये सिताराम सिताराम कहिये जाही विधिरा खे पर नारजी धीरे धीरे उनकी तपस्या और कठोर करते जा रहे है अब नारजी ने कहा अन्य त्याग दो दुरूप जी ने अन्य त्याग दिया केवल फल और जल पे रहे रहे हैं फिर कहा फल भी त्याग दो फल भी त्याग दिया तो महाराज, तो कहा, जल्भी त्याग दो, अन्य त्याग दो, फल त्याग दो, वो बिल्कुल भूके हैं, सिर्फ भगवान के नाम का जाप करते जा रहे हैं अन्त में आखरी पड़ाव आता है, नारज जी ने कहा, इसके बाद भगवान को तुमसे मिलने, आना ही पड़ेगा क्या करना होगा नारज जी, दुरूब जी अपनी सांसे रोक लेते और ऐसा आज तक नहीं हुआ, कि भक्ती करते करते किसी की मृत्यू हो जाए देवी देवता भगवान के पास जाते हैं, कि प्रभू अब उस बच्चे की और परिक्षाना अब उसे दर्शन दे देजिए तब वहाँ पर साक्षाद परम पिता परमिश्वर भगवान विश्णू विराट रूप में दुरूब जी के सामने आते अब दुरूब जी तो नेत्र बंद करकर खड़े हैं भगवान उनसे कहते है अरे पुत्र उठो देखो मैं आ गया दुरूब जी कहते है आप कौन उन्होंने थोड़ी भगवान को देखा था वो कहते है आप कौन अरे भगवान कहते मैं वासुदे जिसकी तुम तपस्या कर रहे हो दुरूब जी प्रसन होकर भगवान को गले से लगा लेते भगवान कहते कहो क्या पूछना है क्यों बुलाया मुझे क्यों दुरूव जी कहते हैं मुझे ये बताईए छोटी माता ने मुझे पिता जी की गोज से क्यूं उतार दिया पिता जी अब मेरी माता के पास क्यूं नहीं आते छोटी माता मुझे इतनी बाते सुनाई पिता जी ने एक कभी जवाब नहीं दिया पिता जी ने एक का भी जवाब नहीं दिया भगवान कहते अरे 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 इतने सारे प्रश्न एक साथ पहला प्रश्न पुछू जिसका उत्तर तुम्हें सबसे पहले जानना दुरूब जी कहते हैं छोटी माता ने मुझे पिता जी की गोद से क्यूं उतार दिया भगवान कहते हैं तो यही प्रश्न है जो तुम्हें इतनी तकलीफ दे रहा है भगवान दुरूब जी के सर पर हाथ रखते हैं और साक्षात्मा सरस्वती उनके मस्तक पर प्रवेश कर जाते हैं भगवान कोई जवाब नहीं देते भगवान फिर कहते हैं और कोई प्रश्न करना है दुरूब जीने का सारे उत्तर मिल गए मुझे सब समझ में आ गया है इस प्रकार भगवान दुरूब जी को दर्शन देते हैं अब इनी के वन्ष में राजा अंग हुए राजा बैन हुए राजा बैन बड़े ही पाखंडी राजा हुए उन्होंने उनके राज में जितने भी मंदिर थे उन सब में से भगवान की मूर्तियां हटा कर अपनी मूर्ति लगवाई थी और ऐसा भी नहीं कि ये करने पर वो कह दे के मैं तो राजा हूँ कुछ भी कर सकता हूँ नहीं वो उसका तर्क देते वो कहते के शास्त्रों में लिखा गया है कि एक राजा के अंदर छे देवता निवास करते हैं तो ऐसे तो मैं भगवान हूँ मुझे पूजो प्रजा परेशान हो जाती है रिशीगणों के पास जाती है रिशीगणों को समझाते हैं वो नहीं मानते उनका निराधर करते हैं तो क्रोध में वो राजा बेन को भस्म कर देते अब प्रजा कहे कि गद्धी पर कौन बैठे रिशी गणों ने कहा कर इतना ही है तो भगवान को ही बुला लेते हैं कौन सी प्रजा मना करेगी अगर उन्हें पता चले कि भगवान उनकी राजा बनने वाले ही सब बड़े प्रसन हुए तो एक लोटे जैसा पात्र मंगाया गया उसमें राजा बैन की जो राक बच्चती है वो डाली गई थुड़ा दूट डाला गया उसका मन्थन किया जाता ह है करते करते उसमें से कौवा उड़कर निकलता सब ने कहाई यह क्या है बोले यह राजा के पाब थे फिर मन्थन करते हैं करते एक अवतार राजा प्रिथु निकलते हैं इनी के नाम पर धर्ती का नाम प्रथवी पड़ा राजा प्रिथु से प्रथवी कि राजा प्रिथु काफी समय तक राज करते हैं उसी वंश में भरत नामक एक राजा हूँ है बहुत अच्छे राज़ा उन्होंने अपने राज़काल में बहुत अच्छे काम किये फिर बच्चों को राज़ देकर उवन की ओर चले गए एक बारवे नदी में सनान कर रहे थे एक तरफ म्रिगों का समूथ था म्रिग यानी हिरन म्रिग यानी हिरन उसमें से एक म्रिग मादा भी थी जो गर्बवती थी अचानक से सिंग की गर्जना होती है तो सब दूसरी और छलांग लगा रहे तो उस म्रिग मादा ने भी छलांग लगाई पर उस छलांग लगाते वक्त ही उसके गर्ब में से बच्चा गिर गया पानी के अंदर गिरता है तो पानी में भरत जी थे उन्होंने तुरंट पकड़ लिया लेकिन इस घटना के कारण वो म्रिग मादा की मृत्यू हो गई भरत जी ने देख लिया भरत जी कहे अब इस अकेले बच्चे को कहा छोड़ू में तो वो उसे अपने साथ लेकर आगा अब दिन भर उसे अपने ही पास रखते 24 गंटे वो भरत जी के साथ रहे अब आप 24 गंटे की जी किसा समय बिता रहे है तो मोह पढ़ जाना तो स्वभाविक है उनको अत्यंत प्रेम हो गया उस मरिगबालक सा अब वो हर वक्त मरिगबालक को अपने साथ रखते सोए तो मरिगबालक के साथ, उठे तो मरिगबालक के साथ, स्नान करे तो मरिगबालक के साथ, पूजा करे तो मरिगबालक के साथ, भोजन करे तो मरिगबालक के साथ, दिन भर उसी के साथ रहते, एक दिन वो पूजा की तयारी कर रहे थे, मरिगबालक कुटिया के बाहर खेल कर रहा था उन्होंने सोचा पहले तैयारी करनूं फिर उसे अंदर ले आँगा फिर साथ वैठ कर फूजा करेंगे वहां पर म्रिगों का एक समू आता है अपने जैसों को देख कर वो उसके साथ चला जाता है अब यहां तैयारी खतम हुई भरत जी बहार आते हैं म्रिग वाल रहांने म्रिगा उसे हृद दिरे दिरे वर्ष बीथते हैं अंत समय आता है भरत जी का कि अंक गैसमे में इसकी मुख में केवल एक ही नाम मेरा मर्ग भालक का क》 कहते हैं अंत समय में आप जिसका नाम ले आपको वही योनी प्राप्त होती है इसलिए जादातर कहा जाता है भगवान का नाम लो कि जन्व म्रत्यू के चक्कर से ही छुटकारा मिन जाए उन्होंने म्रिग का नाम लिया तो दूसरी योनी उन्हें म्रिग योनी प्राव्तु पर क्योंकि अपने राज्यकाल में उन्होंने बहुत पुन्ने किये थे तो उनको सब कुछ याद था तो सम्रिग योनी में वो सही समय पर उठते, स्नान करते, भगवान का नाम जब करते तो दूसरा जनम उन्हें मनुष्य जनम में एक ब्राम्मन के घर पर संयोग से इस जनम में भी उनका नाम भरत ही पड़ता है ब्राम्मन की दोस्त्रियां थी, एक से कुछ बालक हुए और एक से एक कन्या और एक बालक हुए एक बालक थे भरत जी बड़े ही सीधे, शान्त बालक कुछ समय बाद माता पिता की मृत्ती हो गई बड़े भाईयों ने सोचा इसको जादा पढ़ाते नहीं है वरना आगे जाकर दिक्कत करेगा शिक्षा बहुत जरूरी है शिक्षा आपको बहुत समझदार बनाती है आपके हकों के बारे में बताती है कि आपका क्या-क्या हक है क्या आपके लिए सही है, क्या आपके लिए गलत है मैं एक बात हमेशा कहती हूँ हर माता पिता से कि बच्चों कि शादी के बारे में बाद में सोचना पहले उनको अपने पैरों पर खड़ा करी खास करके बेटी आँ क्योंकि एक बेटी किसी और के घर में अन्याए तभी सहेगी जब उसे पता है कि वो खुद के पैरों पर खड़ी नहीं है वो किसी ना किसी पर निर्भर है